नमस्कार दोस्तों स्वाद करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर आज आपके लिए बहुत बड़ी रेकूट्मेर अपडेट लेकर रहा हूँ जो की सरकारी विभाग के तरव से 12th Pass Candidates के लिए बहुत अच्छी Opportunity निकल के आई हैं जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं कैसे अप्लाई करना है कौन कौन अप्लाई कर सकता है पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने ही वाला हूँ तो वीडियो को इन तक पूरा जरूर देखिएगा फर्स टेम आप मरे चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को कर लीजिए सबस्क्राइब और साथ के साथ बेल आइकन भी दबा लीजिएगा जिससे आपको हर एक नोडिफिकेशन आपके उमवाइल में मिलता रहे और समा रहते हैं आप इसके लिए अप्लाई कर पाएं वहीं से सारे job related update जो आप ले सकते हैं और चेक करके apply आप कर सकते हैं तो चलते हैं recruitment update के उपर और वहीं पर चलके बाकिक information जो आपके साथ share करता हूँ फिर भी आपको किसी तरह की कोई भी update चाहिए हो तो आप मुझे comment box में comment करके बता आई सकते हैं तो चलते हैं update के उपर सबसले vacancies की बात कर लेते हैं तो ये notification assistant की post के लिए जो के judicial की लिए जिसके आपकी salary 44,900 से लेके 1,42,000 तक रहेगी ये 5 vacancies out की गी हैं जिसको unreserve के लिए 3, OBC के लिए 1, SD के लिए 0, SD के लिए 1 post जो reserve रखी गी है और यहाँ पे 21 से लिए 30 साल तक के candidate जो हैं वो eligible ने apply कर सकते उसके बात आती है हिंदी translator की vacancy है जिसमें 35,400 से लेके 1,12,000 आप तो 400 आपकी salary रहने वाली है एक post out कीगी है यहाँ पे 21 से लेके 30 साल तक के candidate जो हैं वो apply कर सकते हैं तरी से लेके 32 साल तक के candidate eligible है stanographer grade 1 की vacancy है जिनके लेके 35,400 से लेके 1,12,000 आपकी salary रहने वाली है और यहाँ पे 21 से लेके 30 साल तक के candidate eligible रहेंगे senior accountant की post है जहाँ पे 35,400 से लेके 1,12,400 तक आपकी salary रहेगी 21 से लेके 30 साल तक के जो candidate है वो यहाँ पे eligible है अपलाई कर सकते हैं उसके बाद next अगर यहाँ पे मैं बात करूँ accountant की post के लिए 25,000 salary आपकी रहेगी और 21 से लेके 30 साल तक के candidate eligible है stanographer grade 2 के लिए आपकी salary 25,500 से लेके 80,100 और 21 से लेके 27 साल तक के जो candidate है वो eligible है अपलाई यहाँ पे कर सकते हैं प्लस यहाँ पर टाइपिंग स्पीड मागी गई है online आपको अवेदन करने सारे लिंक का आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे यहाँ पर अप्लाई करने के लिए step by step details आपको दी हुई है चेक करके apply कर लिजेगा फिर भी आपको कोई भी doubt हो तो आप मुझे comment box में क्वेट करके बताई सकते हैं मैं आपके लिए सभी तरह के latest recruitment update जो लेकर आता ही रहूँगा तो यह आज का notification है जो की out किया गया इसका link के description में दिये दिया गया है जाके चे निवाज जी